कांग्रेस राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, तेलंगाना व मिजोरम के विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी हुई है। लगभग सभी राज्यों में पार्टी गुटबाजी व कलह से जूझ रही है। इससे उबरकर नेताओं को एकजुट कर चुनाव में जाने के भरसक प्रयास किए जा रहे हैं। यही वजह है कि कांग्रेस चुनावों में किसी भी नेता को मुख्यमंत्री का चेहरा प्रोजेक्ट करने से बचेगी। इस पर पार्टी के वरिष्ठ नेता सहमति जता चुके हैं। दरअसल 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव काफी अहम हैं। कांग्रेस राजस्थान व छत्तीसगढ़ में सरकार रिपीट करने के लिए मशक्कत कर रही है, जबकि मध्य प्रदेश में वापसी के भरसक प्रयास में है। राजस्थान में मुख्यमंत्री ashok gehlot व पूर्व डिप्टी सीएम sachin pilot के बीच कलह कड़वाहट में बदल चुकी है। पायलट को लेकर कई तरह की सियासी चर्चा चल रही है। हालाँकि पायलट के नजदीकी नेता चर्चाओं को अफवाह बता रहे हैं। वहीं छत्तीसगढ़ में भी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल व मंत्री टीएस सिंहदेव के बीच सियासी रस्साकशी आम है। ऐसे में कांग्रेस ने कर्नाटक फॉर्मूले को ही आगे बढ़ाने की रणनीति बनाई है। कर्नाटक में कांग्रेस ने सिद्धारमैया व डी के शिवकुमार की कलह के चलते किसी को मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं बनाया। बहुमत आने पर विधायकों से रायशुमारी व मतदान करने से सिद्धारमैया को मुख्यमंत्री बनाया गया है। अब अन्य राज्यों में भी इसी तरह की रणनीति तैयार की गई है। पार्टी आलाकमान सभी नेताओं से बात कर इस बारे में प्रदेश के नेताओं को जानकारी भी दे रहे हैं। पिछले दिनों कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे व कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने राजस्थान और मध्य प्रदेश के नेताओं के साथ बैठक की। सूत्रों ने बताया कि खड़गे व राहुल ने गहलोत व पायलट को यही समझाया कि चुनाव में एकजुट होकर काम करो। बहुमत आने पर विधायकों से मतदान करवाकर मुख्यमंत्री का चयन किया जाएगा। चुनाव में किसी को मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में प्रोजेक्ट नहीं किया जाएगा। राजस्थान व छत्तीसगढ़ में कांग्रेस अपनी सरकारों के कामकाज पर चुनाव में उतरेगी। इसके साथ ही कांग्रेस शासित राज्यों में गारंटी कार्यक्रमों के लागू करने को भी मुद्दा बनाया जाएगा। दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री चुनाव की अगुवाई करते दिखेंगे। इधर केंद्रीय मंत्री एवं राजस्थान के जोधपुर से लोकसभा सांसद गजेंद्र सिंह शेखावत ने राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर पार्टी की रणनीति के बारे में चर्चा करते हुए यह दावा किया कि भाजपा अपने सबसे लोकप्रिय चेहरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सामने रखकर राजस्थान में चुनाव लड़ेगी और चुनाव के बाद मुख्यमंत्री कौन बनेगा यह पार्टी का संसदीय बोर्ड तय करेगा। शेखावत ने कहा कि राजनीति में प्रतिस्पर्धा होना सहज है। यह स्वाभाविक प्रतिस्पर्धा का विषय है कि व्यक्ति आगे बढ़ने की इच्छा के बारे में सोचता है, लेकिन जब कोई यह कहे कि भाजपा में नरेंद्र मोदी का नेतृत्व नहीं है और मैं अलग हूं, आप अलग हैं, अगर कोई यह कहे कि उन्हें भाजपा संसदीय बोर्ड में भरोसा नहीं है, तब यह गुटबाजी हो सकती है, लेकिन भाजपा में कांग्रेस की तरह हालात नहीं हैं। हमारी पार्टी में सभी मानते हैं कि भाजपा का चुनाव चिन्ह कमल है। हमारे नेता प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह और जेपी नड्डा हैं और हम सबका उद्देश्य यही है कि हमें कांग्रेस को हराना है, भाजपा को लाना है। तब किसी के कहने मात्र से न तो गुटबाजी की कोई अहमियत रह जाती है और न ही कोई गुंजाइश रह जाती है। जिस पार्टी के पास दुनिया का सबसे लोकप्रिय चेहरा और सबसे सक्षम नेतृत्व हो, उस पार्टी को चेहरों के होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। हमारे पास मोदी का इतना सशक्त चेहरा है, जिनके लिए देश की जनता में आज भी इतना जबरदस्त क्रेज है। हम राजस्थान में प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ेंगे और आगे की प्रक्रिया तय करना पार्टी के संसदीय बोर्ड का काम है। संसदीय बोर्ड यह तय करेगा कि राजस्थान का नेतृत्व कौन करेगा, यानी मुख्यमंत्री कौन बनेगा।